Hello friend, welcome to my channel. Collar वाले पैटर्न में नेक डिज़ाइन बनाने के लिए हम 12 इंच लंबा एक बकरम लेंगे, जिसकी चौड़ाई साढ़े नौ इंच है। बकरम को फोल्ड करके यहाँ पर हम एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। ये देखिए, एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगाने के बाद अब हम लंबाई नापेंगे। तो हमने 10 इंच की लंबाई पे टिक लगाई है। यहाँ से हमें तिरछी में चार इंच की ऐसे लंबाई नापनी है तिरछी में। इसकी चौड़ाई ये देखिए तीन इंच है। अब इन तीनों टिक को स्केल की सहायता से हम ऐसे लाइन अप कर लेंगे। जितना हमारा स्केल का चौड़ाई है उतना चौड़ाई नापते हुए इस लाइन के बगल में हमें ऐसे लाइन अप कर लेना है। ये देखिए, जिस शेप में हमने लाइन अप किया था बिल्कुल उसी शेप में हमें स्केल के चौड़ाई के बराबर लाइन अप करके बकरम को ऐसे कट कर लेना है। ये बहुत ही इजी पैटर्न है कॉलर वाला नेक डिज़ाइन बनाने का। इस तरीके से डिज़ाइन की कटिंग करने के बाद अब हम इस डिज़ाइन को इस्त्री की सहायता से कपड़े पे चिपका देंगे। ये देखिए, यहाँ किनारे की साइड से हमें कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हम इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में यहाँ पर हमें ये देखिए तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगानी है, फिर चार इंच की लंबाई पे टिक लगानी है। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हम ऐसे लाइन अप करेंगे। फिर यहाँ पर हल्का सा गोल शेप में लाइन अप करेंगे। अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। ये देखिए हमने गोल शेप में गले की ऐसे कटिंग की है। अब जो हमारा बकरम का ये डिज़ाइन है इसे हम यहाँ पर लगाएंगे और इसके बीच में सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से धागे को कट करेंगे। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से सिलाई चला देनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, सिलाई चलाते हुए ये लाइन कंप्लीट हुई। सिलाई के हल्के से बगल में हम एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेंगे। अब हम यहाँ कोने के साइड में हल्का हल्का कपड़े को कट करेंगे। ध्यान रहे सिलाई कटना हो। अब हम सूट के कपड़े को सीधा करके बकरम को ऐसे सीधा कर लेंगे।
इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हमें डिज़ाइन को इस्त्री कर लेना है। इस्त्री करने के बाद अब हमें लेस लेना है। मैंने ये वाइट कलर का ऐसा लेस लिया है, आप अपने हिसाब से लेस का कलर ले सकते हैं। डिज़ाइन में लेस को ऐसे लगाते हुए हमें सिलाई चला लेनी है। तो ये देखिए, इस तरीके से सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को और एक्स्ट्रा लेस को कट कर लेंगे। डिज़ाइन के पीछे के साइड से हमें एक्स्ट्रा कपड़े को कट करना है। तो ये देखिए, यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। डिज़ाइन की इस लाइन को तैयार करने के बाद अब हमें डिज़ाइन को तैयार करने के लिए एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई सात इंच और इसकी चौड़ाई साढ़े आठ इंच है। कपड़े के पीछे हमने बकरम को चिपकाया है। अब ये देखिए, स्केल की सहायता से बर्फ़ी शेप के पैटर्न में हमें कपड़े के ऊपर ऐसे लाइन अप कर लेना है। वैसे आप जिस पैटर्न में लाइन अप करना चाहती हैं, उस पैटर्न में आप लाइन अप कर सकती हैं। फिर दूसरे कलर के धागे से इन सारे लाइन के ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। आप अपने सलवार सूट से मैचिंग कलर का धागा यहाँ लीजिएगा। जिस कलर का आपका सलवार होगा उसी कलर का धागा का सिलाई कीजिएगा आप। अब ये देखिए, सेम साइज़ के कपड़े को यहाँ पर ऐसे लगाकर सिलाई करेंगे। फिर धागे को कट करके कपड़े को ऐसे फोल्ड करके सीधा करेंगे और दोनों कपड़े को ज्वाइंट करते हुए हम इसके चारों तरफ़ में सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम इस कपड़े को गले के डिज़ाइन में ये देखिए यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट करेंगे। कपड़े की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। डिज़ाइन में ज्वाइंट करने के बाद कपड़े की लंबाई साढ़े पाँच इंच है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये फ्रेंड बहुत ही इजी तरीका है कॉलर वाला नेक डिज़ाइन बनाने का। अगर आपको पसंद आए तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब जो हमारा सूट का दूसरे साइड का पल्ला है वो लेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का दूसरे साइड का पल्ला। इसे हम यहाँ पर ऐसे लगाकर यहाँ किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। शोल्डर के साइड से हमें दोनों साइड के कपड़े को ऐसे ज्वाइंट कर लेना है। अब हम धागे को कट कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे आपको दोनों साइड के पल्ले को ज्वाइंट करना है। अब हम इसमें कॉलर बनाएँगे। उसके लिए हमें एक लंबा सा बकरम कपड़े पे चिपका लेना है, जिसकी लंबाई साढ़े सोलह इंच है और चौड़ाई डेढ़ इंच है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ से हम बकरम को हल्का सा गोल शेप में ऐसे कट करेंगे। अब हम इसके ऊपर सिलाई चलाएँगे। सिलाई की स्टार्टिंग यहाँ से करनी है। जिस शेप में हमने कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में हमें ऐसे सिलाई चलानी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे, फिर इस कपड़े को फोल्ड करके सीधा करेंगे।
अब हम इस कपड़े को अच्छे से परफेक्ट शेप में बैठाते हुए यहाँ किनारे की साइड में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाते समय कपड़े को टाइटली खींचिएगा। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और इस कॉलर के पैटर्न को हम गले की डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, सिलाई की स्टार्टिंग यहाँ से करनी है। ये देखिए, गले की डिज़ाइन में कॉलर को यहाँ पर ऐसे लगाएँगे और जिस शेप में हमने गले की कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में कॉलर को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। डिज़ाइन में प्रॉपर फिनिशिंग देने के लिए हम कॉलर के ऊपर यहाँ से सिलाई चलाएँगे, जिससे हमारा कॉलर परफेक्ट शेप में हमेशा के लिए ऐसे बैठ जाएगा। ध्यान रहे, ऊपर की साइड से आपको सिलाई चलानी है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हमें डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने कॉलर की डिज़ाइन को इस्त्री कर लिया है। अब हमें डिज़ाइन के बीच में बटन लगाना है, तो उसके लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। शर्ट के बटन को हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे। धागे की मदद से हमें कपड़े को अच्छे से लॉक कर लेना है। फिर यहाँ से धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे और सुई धागा की मदद से डिज़ाइन में यहाँ पर चार बटन लगा लेंगे। तो ये देखिए हमने बटन लगा लिया है। जब आप इस डिज़ाइन को फिटिंग साइज़ देकर पहनेंगी तो ये देखिए डिज़ाइन का फाइनल लुक, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप इसे पटियाला सूट या चूड़ीदार सूट दोनों पे बना सकती हैं। इसी के साथ हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.